Hello friends, welcome to JDS EDUCATIONAL ACADEMY. So आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं awes result 2024 को लेकर। सो, जैसा कि आपको पता है, आपका एग्ज़ाम जो है 25 से 26 नवंबर को कंडक्ट करवाया जाना गया था और उसके रिजल्ट को लेकर अब काफ़ी बच्चे हैं वो वेट कर रहे हैं। सो एज़ पर इंस्ट्रक्शंस फ्रेंड्स, आपका जो रिजल्ट है वो 23 दिन के अंदर अंदर आ जाना चाहिए था, बट अभी तक उसका रिजल्ट नहीं आया। तो इसकी पॉसिबिलिटीज़ कब है कि कब तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और क्यों आपका जो रिजल्ट है वो डिले हो रहा है ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। इसके अलावा APS से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा। इसके बाद आपको रिजल्ट के बाद मैं आपको ये बता दूंगा कि कैसे कैसे आपको वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना है, क्या क्या प्रोसेस होता है, ये सारी चीज़ें आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे टाइम टू टाइम मिलती रहेगी अपडेट आपको फ्रेंड। तो हमारे साथ बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं awes का रिजल्ट जो है वो कब तक जारी कर दिया जाएगा। सो यहाँ देखिए, and the examinations for the various post of Prt, Tgt, Pgt in the various army public schools in of, of India. The examination was held on 25th of November 2023 to November 26, 2023. The examination was completed using the online mode. The AWS board has started checking the answer sheet just after the completion of the examination and they will publish their awes result 2024 soon. The board will announce the awes OST result 2024 Prt Tgt on their official website as per the information coming to us. All of you can accept, expect the awes TGT PGT result to be released in the first week of January 2024. So अभी आपका रिजल्ट फ्रेंड दिसंबर के लास्ट में आने वाला था, बट अभी जो कुछ अपडेट आ रही है उससे ये पता चला है कि आपका जो रिजल्ट है जनवरी की फर्स्ट वीक में या फिर लास्ट वीक में जारी कर दिया जाएगा। सो आप जनवरी की फर्स्ट वीक तक इंतज़ार कीजिए, अगर आपका रिजल्ट फर्स्ट जनवरी तक नहीं आता तो लास्ट वीक तक पक्का आ जाएगा। और उसके बाद आपकी फैब से वैकेंसीज आनी स्टार्ट हो जाएगी, जिसकी अपडेट मैं आपको टाइम टू टाइम देता रहूँगा। सो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करिएगा ताकि बाकी बच्चों को भी अपडेट ये मिल जाए। और जो लोग कमेंट कर रहे हैं काफ़ी टाइम से कि सर रिजल्ट क्यों नहीं आया, तो उनके लिए मैं वीडियो ये बना रहा हूँ फ्रेंड। बाकी क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, क्या क्या क्वालिफाइंग मार्क रहेगा, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। सो awes result 2024, AWS board had conducted and the examination for the various post of Prt, Tgt and Pgt for the year 2024 under the APS. The examination was conducted on 25th and 26th as per guideline मैंने आपको बता दिया। So at the time of registration, application must hold the graduation for the post degree with the 50% marks or more than 50% marks with B.Ed and CTET qualified.
जिसमें बहुत सारे बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है और जल्द ही आपका जो है रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट जारी करने के बाद आपका जो सर्टिफिकेट है वो तीस दिन के अंदर अंदर आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन तीस दिन के बाद आपको सौ रुपये पे करके ही आपका ए डब्ल्यू एस स्कोर कार्ड मिलने वाला है। क्वालिफाइंग मार्क की बात करें तो क्वालिफाइंग मार्क भी आपका फिफ्टी परसेंट ही रहने वाला है और कैटेगरी वालों के लिए फोर्टी फाइव परसेंट रहने वाला है। तो अगर आप इतना स्कोर करते हैं तो आप ए डब्ल्यू एस के जितनी वैकेंसीज आती है उसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो उसके बाद आपका इंटरव्यू प्रोसेस होगा, टीचिंग एवोल्यूशन प्रोसेस होगा, उसके बाद आपका आपको शॉर्ट लिस्ट करके ज्वाइनिंग दी।